मैमेडिया में आपका श्वागत है हमने आपको इल्ट से जुड़ी 25 जिन्वरी को एक ख़बर दिखाया था जिसमें हमने आपको दिखाया था इल्ट भट्टे मालिक किस तरीके से मन मानी कर आपके जेब के पैसे को लूट लेते हैं हमारे ख़बर का रंग़ी आना सुरू हो गया है आज हमने किसंगर्च के जिला पतादीकारी से इल्ट भट्टे से सम्मंदित सरकारी रेट का दर क्या है इससे लेकर के हमने जामना चाहआ तो अगर आपको इाट भट्टे मालिक या उनके कोई दलाल आपको अगर बताया होगा की इ運 भट्टे का rate fixed कर दिया गया है तो यह आपकी गलत फेहमी है ऐसा कोई भी सरकारी rate जिलापदादीकारी की सरंगन नहीं ते किया है जिलापतादीकारी ने बताया कि 19-184 का एक नियाममली है जिससे जो है E2 का rate निर्धारित किया जा सकता है लेकिन अस पस्ट नहीं रहने के वज़े से जिलापतादीकारी ने कोई rate fix नहीं किया है किसंगंज सिमानचल सहीत अरडिया पूरिया कठियार किसंगंज सुपोल सहरसा से इडभट्टों का एक रेट को मंगवाया गया और उस रेट आने के बाद उसमें से एक फिक्ष्ट किया गया आथ हजार पांसो रुपई है एक हजार एक नंबर एटों की कीमत जो इडभट्टे जो मालिक है ये अपने अपने जो भट्टे हैं वहाँ पर रेट एक चार्ट लगवाएंगे लेकिन इसमें 5% जो GST है वो एक्स्ट्रा देना पड़ेगा और अलग से आपको जो कैरिंग कोस्ट है जो वहाँवों की खर्च है उसको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा तो आखिर क्या फाइदा हुआ या नुक्षान हुआ ये जिरापता जी कारी का बेयान के बाद आपको हम बताते हैं सरकारी दर्नेधारन नहीं कर पा रहे हैं कोई भी लेकिन चूंकि यहाँ पर 10 जिलों का हम आज पास के सभी 10 जिलों का रेट मंगाया उसको कंपेर किया और इनिट बट्टा मालिकों के साथ एक बैठक की तो सभी लोगों ने जो एक नंबर का इनिट होता है उसका पचासी सो रुपय अधिक्तम दर्नेधारन करने का एक सहमती अपनी दी है और साथी साथ उसको डिस्प्लेट भी वो सभी बट्टों पर करें तो हम लोग यह अपिक्षा कर रहे हैं कि जो पहले साड़े नो दस हजार से जादा भी रेट कुछ जगर पर बाते आ रही थी तो वो अधितन दर्ट पचासी सो है आपने सुना गिसंगंजिला पुदाधिकारी ने सफ़स्ट कहा कि सहमती से रेट निर्धारित किया गया है इट भट्टा मालिकों को बुला करके उसके साथ बैठक कर सारे आठ हजार रुपेया निर्धारित किया गया है लेकिन हम आपको यहाँ पर बताना चाह रहे हैं जिरापतादीकारी ने ये भी बताया जो पहले सारे 9000 से 10000 या उससे भी उपर लोगों को खरिदना पड़ता था लेकिन आप बात करें तो सारे 8000 रुपेया इटो का जो है वो बास्तोविक मुल है और उपर से GST आप जोडते हैं तो 425 रुपेया 5% GST है और किराया 500 से 600 रुपेया अगर आप जोडते हैं तो लगबग सारे 9000 रुपेया 1000 इटो की कीमत हो जाती है तो बात बराबर कोई फर्द नहीं हुआ है पहले भी इसी दर में बिलता था और आज भी इसी दर में मिलता है अब हम इस इटों की रेट को लेकर जो भवन निर्मान विभाग के राधिस्याम जादब जो जुनियर इंजिनियर है उनसे हमने फिर पुलह उनसे संपड़ किया उनसे पूछा यह फिक्ष कोल करता है सब्सक्राज स्ड़ूलफ एक कमिटी होती एंस पुल्बाम जो प्रस निर्ण और शुनियर खोलाराण समीती होती है अभिक्राट संप्राट आधिक्षतान होता है उसमें सभी 16 आध़ लिया आता है जो उन रहर मतंड़्चा मॉन रहता है वो न नीमतम रिट होता है उस मिनमाम रेट को बिवाग उसको एप्रूव करता है तो वह बिवाग हम लोग बभबंद्रिवाहन खिलिए अप्रूव करकर करके कमिंटी ते पूरू होता है नहीं अ तो यह यह डिया है defa पासिज ने जो हमें सिदूरेट कमिटी के बारे बताया जिसे हमने गूगल किया और एक वेबसाइट में जाकरके एक PDF फाइल मिला और PDF फाइल के अंदर जो सिदूरेट कमिटी फॉर दा येर 2018-2019 के लिए इटो की निर्धारित मुल्ड तै किया गया था उसमें एक ग्रेब ब्रिक्स की जो पूनिया कमिशनरी में जो रेट है हम आपको बता रहे हैं ये 5699 रुपिया इसमें तै किया गया है और इसमें ग्रेब भी का भी इसमें जिक्र किया गया है तै किया गया है जो पूनिया में पूनिया कमिश्णरी के लिए यह है 5,266 रुपे यह इसके अलावे इसमें जिक्र के आगया है बिक्स टाइल्स जो पूनिया में कमिश्णरी में इसका रेट है 6,530 रुपे यह और एक और भी जिक्र के आगया है पिकेट चामा ब्रिक्ष जो पुनिया कमिश्णरी में पर थावजिन की कीमत है चारहजार आठ सो पैठिस रुपईया पांच फिलवडी को एक ट्रेक्टर मिला जिसमें दोहजार इट उसमें लदी भी थी और उसमें इटू का कीमत था वो छहजार रुपईया था तो मेरा कहना है अगर आप सरकारी रेट भी देखेंगे और उसमें GST लगाएंगे तो लगभग 6,000 रुपईया आई जाता है लेकिन जिलापदाधी कारी के दुवारा सारे 8,000 रुपईया सहमेती कर इटू के कीमत लगाना तो लोगों को कहीं न कहीं 2,500 रुपईया चुना लग रहा है आखिर जिलापदाधी कारी ने लोगों का पोकेट से चुना क्यों लगाया और दूसरा सवाल है जब एक इट भटा मालिक के वो 6,000 इटों का वास्तविक मुल है वो दे सकते हैं तो दूसरे इट भटा मालिक क्यों नहीं दे सकते हैं ये गंभीर सवाल है और जिसे लेकर लोगों का भी जो है जो एक आंदुलन के मूड में है अगर सही रेट में अगर इटा नहीं आए तो इसके लिए आंदुलन भी हो सकता है लोग सरक पर उतर सकते हैं